आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि the compound X of molecular formula C4H8 take up to one equivalent of hydrogen in presence of platinum to form another compound X, Y and X on ozonolysis give acetaldehyde as the only product compound X. तो हमें कंपाउंड X बताना है, ठीक क्या है। तो जो हमें X दे रखा है वो उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला में क्या दे रखा है, C4H8। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये जो है इसमें हमारी डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन क्या होगी, उसका फॉर्मूला क्या होता है, number of carbon plus one minus number of hydrogen divide by two plus number of nitrogen divide by two plus number of halogen divide by two. तो यहाँ पे आएगा C कितना हो गया हमारे पास, फोर है, plus one, number of hydrogen कितने हैं, एट डिवाइड बाई टू। तो इसको सॉल्व किया हमारे पास फाइव माइनस फोर वन। तो मतलब कि इस कंपाउंड में या फिर एक डबल बॉन्ड हो सकता है, ठीक है, या फिर एक रिंग हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये दे रखा है, ठीक है, और इसके अलावा हमें यहाँ दे रखा है कि हमारा जो है ये एक मोल लेता है हमारा प्लेटियम का, मतलब कि इसमें यहाँ पे एल्कीन है, तो ये हमारा जो कंपाउंड है X है वो H2 के साथ रिएक्ट करता है in the presence of platinum, तो हमें जो है यहाँ पे कंपाउंड Y देता है, ठीक है। तो मतलब कि H2 हमारा जो क्या करता है, हमारा एल्कीन को एल्केन बनाता है, ठीक है। तो मतलब कंपाउंड में हमारे पास डबल बॉन्ड होगा, ठीक है। और, और इसके अलावा हमारा क्या करता है ये भी बता रखा है, अगर हम X को ozonolysis करते हैं तो हमें जो product में मिलता है वहाँ पे जो है acetaldehyde मिलता है, ठीक है, एज ए product सिर्फ ये भी हमें कंडीशन दे रखी है। और acetaldehyde हमारा क्या होता है, C H three C H O, ठीक है। तो ये हम सब चीज़ें गिवन है, तो हमें देखना है कि इनमें से कौन सा हमारा जो है acetaldehyde बनाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारा ozonolysis कैसे होता है। ओजोन अगर हमारा कोई एल्कीन है, ठीक है, ये हमारा कोई एल्कीन है, यहाँ पे वो किसी दो से कनेक्टेड है, ठीक है, कोई कंपाउंड से, तो अगर हम ozonolysis करवाते हैं तो ये क्या होता है, यहाँ पे ये होता है, ठीक है, यहाँ पे एक पे नेगेटिव चार्ज होता है तो ये क्या करता है, इस पे पॉजिटिव होता है, ठीक है, तो ये इसके साथ अटैक करता है, ठीक है, ये डबल बॉन्ड जाके इस पे अटैक करता है, तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, ये कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, ठीक है, ये दो कनेक्टेड हैं किसी और से ग्रुप से, ठीक है, तो यहाँ पे ये पे single bond O, single bond O और सिंगल बॉन्ड ओ, ठीक है, तो हमारे पास ये आया। अब इसके बाद हमारे यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगी, ठीक है, तो तो क्या होगा, जो हमारा ये कंपाउंड है ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा कार्बन ऑक्सीजन ऑक्सीजन का, तो ये यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, अपने पे ले लेगा, ठीक है, और ये क्या होगा, यहाँ पे शिफ्ट हो गया, तो ये हमारा जो बॉन्ड है ये क्या होगा, ये हमारा यहाँ पे शिफ्ट हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और हमारा जो यहाँ पे ये बॉन्ड होगा तो ये हमारा जो है ये वाला बॉन्ड जो है यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, ये यहाँ शिफ्ट हो गया, यहाँ पे ऑक्सीजन ने जो ये लोन पेयर थे अपने इसको दे दिए, और ये वाला बॉन्ड जो है यहाँ शिफ्ट हो गया, ठीक है, ये हुआ। तो हमारा क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास, तो यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो यहाँ पे हमारे पास क्या मिला, सी, ये यहाँ पे कनेक्टेड है, डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा, यहाँ पे हमारे एक कार्बन है, डबल बॉन्ड ओ, इस वाले पॉजिटिव, इस वाले पे नेगेटिव चार्ज, ठीक है, और ये हमारा कनेक्टेड है, तो ये हमारा क्या होगा, ये डबल बॉन्ड जो है यहाँ पे अटैक करेगा, ठीक है, और ये हमारा जो बॉन्ड है इसकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, और ये जो हमारा नेगेटिव चार्ज है ये इस कार्बन पे अटैक करेगा, और हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, हमें मिलेगा यहाँ पे सी, यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, और यहाँ पे जो है ये, और ये जो हमारा बॉन्ड होता है ये इसको शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा इस पे अटैक कर रहा है, तो हमें ये मिला, ठीक है। तो इसके बाद हमारा क्या होता है, तो इसके बाद हमारा जो है ये बॉन्ड जो है किसी से अटैक करता है, यहाँ पे कोई हमारा मेटल होगा, ठीक है, तो ये लोन पेयर इसको अटैक करते हैं और ये फिर हमारा ये ले लेता है, ठीक है, तो हमारे इसके लोन पेयर जो इसको देते हैं तो ये वाला बॉन्ड हमारा यहाँ शिफ्ट हो जाता है, ठीक है, तो ये वाला बॉन्ड हमारा यहाँ शिफ्ट हो जाता है, और हमें फाइनली क्या मिलता है, ozonolysis के बाद हमें यहाँ पे मिलता है डबल बॉन्ड ओ प्लस यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ, तो हमारे यहाँ पे ये हो जाता है, ठीक है, ozonolysis के बाद। अब हमें इन सब में दिखाना है ozonolysis, तो किसमें हमारा acetaldehyde बनता है ये हमें देखना पड़ेगा। तो फर्स्ट ऑप्शन हमें क्या दे रखा है, तो फर्स्ट ऑप्शन में हमें यहाँ पे दे रखा है, यहाँ दे रखा है C H three single bond C H two single bond यहाँ पे डबल बॉन्ड यहाँ पे सी एच टू अब यहाँ पे अगर हम ozonolysis करेंगे तो क्या होगा? ठीक है तो ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा तो यहाँ दोनों पे यहाँ पे ओ टू ओ टू आ जाएगा। यहाँ पे क्या आया? C H three single bond C H two C double bond O H ठीक है, और प्लस आया हमारा formaldehyde H single bond O H तो इन दोनों में तो कोई भी हमारा acetaldehyde नहीं है तो मतलब हमारा ऑप्शन वन जो है, इसका आंसर नहीं है। अब ऑप्शन टू की बात करें तो ऑप्शन टू में हमें क्या दे रखा है? ऑप्शन टू में हमें दे रखा है C H three single bond C H double bond C H single bond C H three अगर इसको भी हम ozonolysis कराते हैं, ठीक है तो हमें क्या मिलेगा? तो ये वाला बॉन्ड हमारा ब्रेक हो जाएगा, ठीक है तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे? Two C H three C double bond O H जो कि acetaldehyde है तो मतलब कि ये तो हो रहा है। और अगर इसको हम H2 के सेट करेंगे, तब भी हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा अगर H2 के साथ इसको रेक कराया, ठीक है, इसको H2 के साथ अगर रेक कराते हैं हम यहाँ पे, ठीक है, प्लेटियम में तो हमारा जो ये क्या देगा C H three single bond C H single यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री तो ये भी हमारे ऐसे रेक कर रहा है तो मतलब हमारा ये इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। और ऑप्शन थ्री में हमें साइक्लोब्यूटेन रखा है, बट इसके लिए तो हमारा उदाहरण एल्कीन चाहिए, तो ये तो एल्कीन है नहीं यहाँ पे, तो मतलब ये हमारा जो है रिएक्ट नहीं करेगा, तो ऑप्शन थ्री हमारा इसका आंसर नहीं होगा। अब ऑप्शन फोर में हम देखें साइक्लोब्यूटीन दे रखा है, तो साइक्लोब्यूटीन को अगर हम यहाँ पे इसके साथ अटैक करेंगे ऑप्शन फोर में, तो इसका स्ट्रक्चर हमारा क्या होगा, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया, इसको एनालिसिस किया तो हमारा ये डबल बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें मिलेगा सी एच ओ और यहाँ पे भी सी एच ओ, तो ये हमारा जो है ये हमारा acetaldehyde नहीं है, तो हमारा ये ऑप्शन फोर भी हमारा आंसर नहीं होगा, क्योंकि हमारा ये ऑप्शन थ्री में था, यहाँ पे हमारे पे एल्कीन नहीं था, मतलब डबल बॉन्ड नहीं था, तो इस वजह से ये हमारा ozonolysis नहीं दिखाएगा, तो मतलब उसके साथ ये नो रिएक्शन देगा, तो ऑप्शन थ्री हमारा आंसर नहीं हो सकता था। तो इसमें पूछा कि कौन सा हमारा जो है acetaldehyde देता था ozonolysis के, जो हमारा ऑप्शन टू था, तो इसका आंसर क्या आया, ऑप्शन टू। तो मैं आशा करता हूँ आप कौन सा समझ पाए होंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।